हेलो दोस्तो मैं आपका दोस्त Dr. राकेश कुमार त्रिपाथी और आज topic ए range-of-a-function पिछले जो दो पार्ट हमने डूमें को कवर किया हैं सेकेंड में ने हमने function के वह questions कवर किये हैं जो question जिन में कुछ substitution होता है और कुछ value आती है आप दोनों lectures देखेंगे तो आप और confident हो जाएंगे दोनों lectures में मैंने IIT से के level के सारे problems discuss किये हैं IIT में जो previous years में exams में questions आये हुए हैं वो सारे मैंने discuss किये हुए हैं आज का हमारा topic है दोस्तो range तो range में आप समझ लें कि range मतलब function की जो value होती है जैसे आपके पास कोई एक function लिखा हुआ है f of x is equal to माल लिजे कि आपके पास एक function लिखा हुआ है mod x upon x लिखा हुआ है अब इसमें जो outcome है जो output है वो क्या होगा वो range कहलाएगा तो रख क्या सकते हैं वो domain है तो जैसे इसका domain आपको clear होगा कि इस function का domain होगा all real numbers except 0 क्योंकि आप 0 नहीं रख सकते because 0 upon 0 will not be defined 0 upon 0 नहीं रख सकते तो इसलिए इसका domain होगा 0 all real numbers except 0 पर अब इसका range क्या होगा तो range जानने के लिए outcome क्या होगा तो आपको मॉड एक्स के अगर definition पता हो कि मॉड एक्स क्या होता है तो मॉड एक्स होता है x when x is greater or equal to 0 when x is greater or equal to 0 और मॉड एक्स is minus x when x is less than 0 यह वाली बात मैंने कई बार किये फिर मैं कर देता हूं जैसे मॉड आप माइनस 3 है तो एक्स की value कितनी है माइनस 3 है तो इसका outcome x नहीं हो सकता क्योंकि अगर इसका outcome x हो गया तो यह क्या हो जाएगा मैंनस 3 हो जाएगा जबकि इसका outcome क्या होना चाहिए प्लस होना चाहिए तो प्लस होने के लिए इसमें मैं नगना जरूर ही है किरआ कई एक साथ एक स赤 30 जब एक के उपढ़ लगेगा याने माइनगे हो मैंने सथी हो जाएगा तब जाकर के क्या बने गई तब जाकर के दोस्तों प्लस 3 हो जाएगा, तो mod x के ये दोनों आप याद रखेंगे, धियान में रखेंगे, तो mod x is what? प्लस x, तो इसके भी 2 parts हो जाएगे, कैसे 2 parts हो जाएगे, एक part हो जाएगा mod up x का x, ये x से इसमें कोई change नहीं, ये कब होगा, जब x 0 से बढ़ा है equal to 0 तो लेना नहीं न क्योंकि इसमें x की value domain से आती है तो x की value जब domain से आती है तो 0 नहीं आएगी और mod x की value दूसरी होगी minus x when x is what? less than 0 तो यह आपके पास आ गया 1 और यह आपके पास minus 1 तो इसका function का range बना range of this function is what? 1, minus 1 जो हमें output मिलेगा जो मिलने वाला है वहीं इसका क्या बनता है? range बनता है जैसे second example लें आप second मैं आपको case बताता हूँ second case देखिए आप f of x is equal to j से माल लीजे आपने sin x लिया तो sin x का क्या होता है? तो sin x की value होती minus 1 से लेके कहां तक? 1 तक तो इसका range क्या बन जाता है? इसका range बन जाता है minus 1 से 1 तक अगर इसी की जगे आपके पास ऐसा आ जाए ध्यान से देखिए 3 sin x plus 4 आ जाए तब क्या करेंगे आप? तो फिर आपको बीच में सबसे पहले एक basic बात ध्यान हूँ basic बात तो इसमें basic चीज़े sin x sin x कहां से कहां तक होता है? तो sin x होता है minus 1 से लेके कहां तक? plus 1 तक होता है अगर मैं इसको 3 से multiply कर दूँगा तो यह क्या बन जाएगा? 3 sin x और यहां पे plus 3 आ जाएगा लेकिन यहां पे plus 4 है तो अब मैं सम्में क्या कर दूँगा? अभी मैंने 3 से multiply किया सबको अब मैं क्या कर दूँगा? सम्में plus 4 कर दूँगा तो minus 3 plus 4 3 sin x plus 4 less or equal to 3 plus 4 7 तो यह हो गया आपका 1 और यह हो गया तो यह हो गया 1 less or equal to f x less or equal to 7 तो आपका range इस function का range क्या है आपके पास? इस function का range आए गया आपके पास 1, 2, 7 अगर यही चीज upon में होती तब देखिये क्या होता? तो यही चीज अगर upon में आजाएगी तब देखें क्या होता है? धीरे धीरे हम और हम और आप मिलके इसका level ठीक करते है और set करते हैं ताकि आपको हर तरह का question आए अगर माल लीजे कि आपके पास question है f of x is equal to 1 ने कि आपके पास question है 1 upon 2 minus cos x एक में sign ले लिया एक में cos ले ले तो cos x के भी बारे में वही खास बात है कि cos x की value minus 1 से 1 तक होती है तो देख ले cos x की value कहां से कहां तक होती है minus 1 से लेके कहां तक होती है 1 तक होती है पर मुझे क्या चाहिए 2 minus cos x तो मैं minus 1 से multiply कर दूँ तो मैं minus 1 से अगर multiply कर दूँगा तो यह हो जाएगा इस तरह से और inequality घूम जाएगी अब अगर इसमें 2 add कर दूँ तो 2 add कर दूँगा तो यह 3 बन जाएगा और यह बन जाएगा 2 minus 1 1 अब इसका reciprocal ले लूँ तो reciprocal ले लूँगा तो यह 1 by 3 हो जाएगा फिर inequality का sign उल्टा हो जाएगा ठीक है जैसे मान लिजे 2 less than 3 है जब आप इसको उल्टा करते तो 1 by 2 क्या हो जाता है greater than 1 by 3 तो 1 upon 2 minus cos x और 1 का reciprocal क्या होगा 1 तो यह आगे आपका 1 by 3 less or equal to fx less or equal to 1 तो आपको इसका range मिला इस function का range है आपका 1 by 3 to 1 यह इसका range है यह इसका output है यह आ सकता है इसके अलावा कोई भी नई value नहीं आ सकती है तो यह था इसका range निकालने का तरीका अब थोड़ा थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है थोड़ा थोड़ा सा आप समझते जाएंगे फिर मैं आपको और techniques बताऊंगा आप बने रहेंगे चैनल लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है f of x is equal to j से इसी चीज को आप ऐसे ले लो आपने ले लिया sin square x plus 7 ले लिया sin square x plus 7 तो sin x क्या होता है minus 1 से 1 पर जो sin square x होता है वो हमेशा क्या होता है 0 से बढ़ाया बराबर जीरो क्योंकि negative नहीं हो सकता है अब प्लस 7 करना है आपको तो यह प्लस 7 कर देंगे तो यह हो जाएगा 8 sin square x plus 7 greater or equal to 7 तो यह क्या आपका f x f x कहां से खांता हो गया आपका 7 से लेके कहां तक हो गया 8 तक हो गया तो यह आपका क्या हो गया range अगर इसी में आपको किसका पूछते वो इसी तरीके से अगर आपको पूछते f of x is equal to 1 upon sin square x plus 7 का तो फिर आपको इसको उल्टा करना पड़ता इसको reciprocal करना पड़ता तब क्या बन जाता आपका range तब आपका range बन जाता 1 by 8 से लेके 1 by 7 तक आप इसको experience करना और experience करके मुझे जरूर से बताना कि आपका answer क्या है अब देखिए 6th question है f of x is equal to अगर इस तरह का सवाल हो आपके पास तब थोड़ी सी चिंता जादा होगी f of x is equal to 2 sin x minus 1 तो यह ध्यान से देखना है आप तो यह जब देखिएगे आप तो यह बहुत ही important question है ध्यान से देखिएगा यह बहुत important question है और इसको अगर आपने देख लिया तो फिर आपकी नईया पार हो गई और आपने समझ लिया तो इसको domain में भी discussion किया था हमने कि domain क्या होगा 2 sin x minus 1 2 sin x minus 1 क्या नहीं होना चाहिए अपने पास तो 2 sin x minus 1 0 नहीं होना चाहिए तो domain आप this function निकालने के लिए पहले हम इसको 0 ले ले लेते है तो sin x की value कितनी हो जाती अगर आप मेरा trick ध्यान से सुन लेंगे तो पिर आप इ n to the power n pi by 6 trigonometric equation में आपने पढ़ा है लेवंत में तो domain में क्या हाएगा domain में हाएगा all real numbers except those x वह वाले सारे x जो की इसके बराबर होते हैं अगर आपको इसमें दिक्कातारी हो यह value निकालने में अगर आपको दिक्कातारी तो never mind आप मेरे trigonometric equation के वीडियो को देखेंगे तो यह आपको clear हो जाएगा अब हमें range निकालना है दोस्तों तो इसमें और इससे जो पहले 5th question से जो पहले का question था उसमें थोड़ा सा अंतर है जैसे उसमें मैंने मेरे खाल से लिया था 2 minus cos x लिया था तो आओ इसमें और उसमें थोड़ा सा difference है उस difference को महसूस करते हैं वह difference क्या है इसका domain क्या है तो इसका domain all real numbers है क्योंकि cos x कभी भी टू नहीं होगा cos x की सबसे बड़ी value कितनी होती है 1 होती है cos x की value minus 1 से 1 होती है तो cos x कभी भी 2 नहीं होता है तो नीचे वाली चीज कभी भी 0 नहीं होती है इसलिए इसका domain क्या था all real numbers था अब इसके case में अब आप range निकालना है तो range कैसे निकालना मैं आपको सिखाता हूँ क्योंकि यह 0 होता है इसलिए some problem is there and let us rectify that problem उस problem को हम दूर करते हैं देखें कैसे sin x की value कहां से चालू करेंगे आप sin x की value आप चालू करें minus 1 से लेके कहां तक plus 1 तक 2 से multiply कर देंगे बराबर देखो आप 2 से मैंने सको multiply कर दिया क्यों कर दिया क्योंकि यहां पर लिखा 2 sin x अब मुझे क्या करना है दोस्तों अब मुझे दोस्तों करना है minus 1 देखो इसमें one subscribe करेंगे तो सम्मे मैं minus 1 करूंगा यहां पर into 2 किया है यहां पर मैं मैंनस वन कर दूंगा तो यह मैंनस 3 हो जाएगा यह हो जाएगा 2 sin x और 2-1 2-1 कितना हो जाएगा मैंनस 1 अब यहां पर थोड़ी सी दिक्कत है क्या दिक्कत है कि अगर मैं इसको reciprocal कर दूं इसका मैं उल्टा कर दूं इसमें दिक्कत नहीं आई थी question number 4 में दिक्कत नहीं थी it was not a problem over there वहां पर यह problem नहीं आई थी यह problem इसलिए नहीं आई थी दोस्तों क्योंकि यह कभी जीरो हो नहीं रहा था लेकिन यहां पर यह जीरो हुआ है इसलिए यह problem है तो उस problem को दुरुस्त कर लेते हैं आए हम मिलके देता हूं तो यह सो जाएगा आप कहरें कि यह निसान उल्टा कर देंगे रेंगे रेसी प्रोकल करते हैं तो कि अब आप देखो ये कह रहा है बाइनस से बड़ाए और I से बड़ाए ये साही बात है क्या मैइनस बाइत्री मसे बड़ाए क्या नहीं न मैईनस कहीं न गलत हो गया तो फिर वह compiler रख नहीं, उल्जन में मत फसो, नियम सही था, कि रेसी प्रोकल में नेगेटिव होता है, लेकिन यहां पे दोनों अलग अलगे, एक माइनस का है, एक प्लस का है, तो यह वाला जो नियम है, यह वाला नियम लगेगा नहीं, this will not be applicable, तो which will be applicable, applicable कौन सा होगा, तो उसको समझने के ल होना तो आपकी जीत होगी, देखिए, माइनस 3, less than or equal to, 2 sin x, माइनस 1, दो पार्ट में ब्रेक कर देते हैं, नेगेटिव, नेगेटिव, अलग रख देते हैं, पॉजटिव, पॉजटिव, अलग रख देते हैं, तो नेगेटिव, नेगेटिव मैं ऐसा कर दूँ का है, मैं माइनस 0 कर दूँ, माइनस 0, प्लस 0 में कोई अंतर है क्या, नहीं, देखिए मैंने, नेगेटिव, नेगेटिव को अलग अलग कर दे, नेगेटिव, नेगेटिव, अलग अलग अलग, और पॉजटिव, पॉजटिव को अलग अलग कर देता हूं, 0 less or equal to, 2 sin x minus 1, less or equal to 1, is it true या'll, it is true, of course it is true, इसको नेगेटिव वाले को अलग कर दिया, पॉजटिव यहां पर भी नेगेटिव, यहां पर भी नेगेटिव, यह त्रिक है, आगर यह त्रिक से आपने कर लिया, देखो फिर से सुनो, जब एक तरब minus और एक तरब plus होगा, और इस तरह की inequality होगी, तो तो फिर आप क्या करना इन एकिविलिटी को दो पार्ट में ब्रेक करना जैसे मैंने ब्रेक किया एक में मांइस जी रख देना उर्हेक में प्लस जीरय रख देना दोनों माईनस- गिए ज़ charity का यह जिरु थी कaking different região यह लिए फिल Damit इंपाइ प्लस मैनस ये वाली मटाइश जब यह क्या हो रहा था जिर ओर रहा था रहा हूं तो फिर यह 0 नहीं होगा तो एक काम करें यह equal to 0 भी नहीं आएगा यह भी नहीं आएगा ठीक है अब इसका reciprocal लो तो जब इसका आप reciprocal लोगे तो यह क्या बन जाएगा 1 upon minus 3 greater or equal to 2 sin x minus 1 upon 2 sin x minus 1 और यह क्या हो जाएगा आपका greater than 1 upon minus 0 1 upon 0 minus 0 minus minus infinity और यह वाला जब होगा तो यह वाला भी घूम जाएगा 1 upon 0 क्या हो जाएगा आपका infinity 1 upon 2 sin x minus 1 greater or equal to 1 upon 1 तो इसका range आएगा मेरे बच्चों दोस्तों यह range आएगा minus infinity से लेके minus 1 by 3 union 1 से लेके infinity यह इसका range बनेगा इस तरीके से इसका range बनेगा यह range जभी बनेगा जब मेरे सुपर स्टार्स मेरे बच्चों मेरे लाड़ों यह नीचे वाला 0 होगा अगर यह नीचे वाला 0 नहीं होगा तो यह question number 4 के जैसा होगा अब आपको confidence अभी नहीं आया तो एक question मैं आपके लिए और लेता हूँ यह 6 तो था एक 7th question ले लेते हैं आपके लिए एक खातिर आपके question और ले लेते हैं तो आपके खातिर जो question लेंगे तो वह वाला question देखें आप one upon two cos x plus one ले लो two cos x plus one ले लो two cos x plus root three ले लो एसी value की नीचे बाला 0 हो जाए ऐसा कोई case है two cos x plus one तो two cos x plus one कब 0 होगा तो जब cos x की value क्या होगी minus one by two cos x minus one by two कब होता है जब cos कितना होता है two by by three होता है cos x cos two by by three कब होता है जब x की value two and five plus minus five by three होती है n belongs to z यह अगर आपको नहीं आता तो trigonometric equations देखना ही तो इसका domain हो हो गया all real except such x such that यह जो लाइने such that की x की value क्या होगी कि यह सारे cases इसमें साथ आदें तो यह domain आ गया अब रेंज निकालने की बात है हमें रेंज फोकस करना है domain का एक video सबसे पहला video domain का यह आप उसे जरूर देखिए उससे पहले के भी videos देखिए relations पे relation भी जानना जरूर यह क्योंकि function इसा special type of relation एक विशेश प्रकार का relation है function तो range क्या चीज है तो range के लिए आप इसको यहां से चालू करें cos x की value कहां से कहां तक होती है minus 1 से plus 1 और फिर 2 multiply कर देंगे तो minus 2 cos x sorry minus 2 less or equal to 2 cos x less or equal to 2 फिर क्या कर दूँ मैं plus 1 कर दूँ तो देखो minus 2 plus 1 तो यह जाएगा minus 1 अब देखो जो मैं कह रहा था वह समस्या आ गई क्या समस्या आ गई कि एक तरफ minus और एक तरफ प्लस है एक तरफ क्या है एक तरफ minus है और एक तरफ प्लस है तो जब एक तरफ minus है और एक तरफ प्लस है तभी problem का जन्म होता है तो फिर आप इसको दो पार्ट में break करो minus 1 less or equal to 2 cos x plus 1 less than or equal to minus 0 तो equal to 0 तो होगा नहीं क्योंकि इसके domain में से वह सारी value भटी है जब जब यह 0 हो रहा है और एक तरफ आप ले लें 0 less than 2 cos x plus 1 less than or equal to 3 और आप ध्यान से देखिए अब इसका reciprocal करेंगे तो reciprocal करेंगे तो यह क्या हो जाएगा 1 upon minus 1 greater or equal to 1 upon 2 cos x plus 1 और यह जाएगा greater than 1 upon 0 और minus 1 upon 0 minus infinity यह हो जाएगा आपका 1 upon 0 infinity infinity greater than 1 by 2 cos x plus 1 greater or equal to 1 by 3 तो यह आपका range आ गया क्या है आपका range range of f minus infinity से लेके minus 1 तक union 1 by 3 से लेके infinity तक यह था दोस्तों इसका range trigonometric function का अब इसी type का एक और case जिसमें थोड़ा mix match है range of f of x is equal to sin x minus cos x या फिर हो sin x plus cos x या फिर range किस तरह से निकलेगी a sin x plus b cos x तो इसका एक मूल मंत्र है दोस्तों कि आप मैं इसको बता देता हूं तो यह आपको सारे concepts clear हो जाएंगे कि a की जगे r cos theta और b की जगे अगर हम r sin theta रखेंगे तो यह हो जाएगा आपके पास r cos theta sin x plus r sin theta cos x तो यह हमारे sin x plus theta अब sin x plus theta की जो value है sin x plus theta की जो value है वो minus 1 से कहां तक होगी plus 1 तक होती है जैसे sin की आपको मालूम है कि sin की values कहां से कहां तक होती है minus 1 से plus 1 अब इसको अगर r से multiply करेंगे तो यह हो जाएगा minus r यह हो जाएगा plus r and what is r r अगर आप इससे देखने जाएंगे तो इन दोनों का अगर आप square करके add कर दे a square plus b square तो यह आजाएगा r square cos square theta plus r square sin square theta तो r square ले लेंगे common तो यह आपके पास r square की value आ गई क्या है r square की value तो आर की वैल्यू हो जाएगी, रूट आप ए स्क्वेर प्लस बी स्क्वेर, तो यह इसकी मिनिमम वैल्यू हो जाएगी, और यह इसकी मैक्सिमम, ऐसे भी ध्यान रख सकते हैं, आप आर से मल्टिप्लाइ कर देंगे, साइन एस प्लस थीटा, और यह वैल्यू होगी, आपके पास अंडर रूट आ स्क्वेर प्लस बी स्क्वेर, और इसी को क्या कहते हैं हम, इसी को कहेंगे, एप आफ एक्स, एप आफ एक्स की वैल्यू है, माइनस रूट आ स्क्वेर प्लस बी स्क्वेर से लेके, रूट आ स्क plus B square तक तो ये इसका range है इसका range है तो इसका range कहां से कहां तक होगा इसका range होगा minus root 3 square plus 1 square तो यह जाएगा 2 और यह भी हो जाएगा आपका plus root 2 plus 2 sorry is a minus two plus two और यह वाला जो कहा से पर तक होगा अगर यह होगा आपका question तो यह मैंस one square plus one square तहां स्क्वेर वह स्वेовать्टाइक, ale माइनस स्वंट्ट्टू से प्लसलिए सका रेंज इसी तरह से इसका भी ड्येंज, इसका कोफीशन वन स्क्वाइब छiकप्लस इसका कोफीशन मैनस 1 स्क्वाइब यह तो यह ता इनका इनका सबका रेंज जो फंक्शन इस तरह के specific functions हैं उनका रेंज है अगर थोड़ा शाच इनको छैंज कर दें भी तो यह ए मुझा इलासा क्वाइब सा चेंज किस तरह से करें अब देखिए अगर क्वेस्चन में थोड़ा सा चेंज कर दिया जाए एफ एकस इकुल टू मान लिजे लिख दिया आपको कि रूट ट्री साइन एकस प्लस कॉसेक्स प्लस इसका डोमेन और रेंज निकाल लिए तो इसका डोमेन तो आपको मालूम है कि क्या होगा और यहाँ में पर फोकस करते हैं तो इसकी यहां से लेगे यहां तक वाले जो function है इसकी minimum value होगी minus root 3 square plus 1 square ये इसका coefficient और उसमें plus 2 और add कर दे क्योंकि यहां से लेके यहां तक जो है इसका minimum value यह है उसमें plus 2 और add कर दिया फिर यहां क्या जाएगा आपका यहां जाएगा root 3 sin x plus cos x less or equal to और जो इसकी maximum value है maximum value कितनी होगी इसकी तो maximum value होगी इसकी अंडर root of root 3 square plus 1 square तो मैं यहां जगे कमें मैं डिरेक्ट लिक देता हूं इसकी maximum value क्या होगी 2 plus यह भी 2 add है क्योंकि इसकी value कितनी आईगी आपके पास इसकी value आईगी 2 तो minus 2 से 2 minus 2 plus 2 क्या हो जाएगा 0 और यह हो गया आपका f of x और यह हो गया आपका 4 तो range of this function is what close interval 0 to 4 यह इसका range है यह क्या है दोस्तों इसका range है अगर आपका question थोड़ा सा और change कर दें इस तरह से कर दें वन अपॉन थ्री साइन एक्स प्लस और कॉस एक्स plus 5 कर दिया 3 sin x plus 4 cos x plus 5 कर दिया तब आपको थोड़ा सा और specific हो जाना है और थोड़ा सा दिमाग लगाना है तो वो देखिए क्या होगा कि सबसे पहले आप क्या देख लें इसके बारे में देख लें कि आपका 3 sin x plus 4 cos x इसका जो minimum value है maximum value है वो कितना होगा माइनस 3 square plus 4 square का अंडर root plus और यहां पर आजाएगा plus यह हो गया आपका minus 5 और वो हो गया आपका plus 5 और हमें क्या चाहिए इसमें 5 और add कर दें तो 5 और add कर दें तो जब प्लस 5 करने जाएंगे इसमें तो यह क्या हो जाएगा आपके पास 0 less or equal to 3 sin x plus 4 cos x plus 5 less or equal to 10 तो यह आगया 0 less or equal to f of x less or equal to oh sorry f of x नहीं है यह है अभी लेकिन आप इसका reciprocal लें क्यों क्योंकि यह वन अपॉन है तो अगर आप इसका reciprocal लेने गए तो यह जाएगा 3 sin x plus 4 cos x plus 5 greater or equal to 1 by 10 और यहां 0 का reciprocal जो है 0 का reciprocal 1 by 0 यहने infinity होगा और infinity में equal नहीं हो सकता है क्योंकि मैंने आपको बताया है कि जो आपका system है पूरा वह है open interval minus infinity से प्लस infinity तक open interval minus infinity to plus infinity तो इसमें कहीं भी infinity include नहीं होगा तो इसका भी यहां equal to लगा है जब लेकिन इसका reciprocal करेंगे तो infinite will not be included तो आपके function का रेंज आ गया है दोस्तों आपके function का रेंज है 1 by 10 to infinity तो hopefully यह जो question था मुझे जहां तक इसका इल्म है कि यह question हमारा होगा 11 था मैं आपको सकता है numbering में कोई गलती हो तो never mind क्योंकि मैंने नोट नहीं किया था इसको तो अब हमारा question number 11 तो यह questions दोस्तों जो trigonometry से touch थे trigonometry से connected थे वो हमने सारे questions discuss किये अब आप देखिए कि कुछ questions ऐसे होंगे जो कुछ विसेशी प्रकार के होंगे तो सबसे पहले जैसे आपको greatest integer function मालूम है greatest integer function का क्या range होता है तो domain तो मालूम है आपको सारी real values ले देता है और greatest function हमको cable integer values देता है इस तरीके का इसका graph होता है इस तरीके का 0 से लेके 1 तक 0 से लेके 1 तक क्या देता है value 0 वन पर क्या दे देता है one और two तक कैसे ही चलता है मालूम हो आपको तो इसका range है इसका range क्या all integers, सारे integers फिर से इसको एक बार समझ लेते हैं चोटी सी बात कि अगर greatest integer function की definition मैंने domain वाले part में दी हुई है आप चाहते हैं एक बार उसको देख ले नहीं तो मैं आपको यहां पर सिखाता हूँ 1.1 से just छोटा या बराबर integer 1 1.9 से just छोटा या बराबर integer 1 1.99 से just छोटा या बराबर 1 1 तो 1 आई की value 1 से छोटा या बराबर तो बराबर है और अगर आपने ले लिया इसमें minus 2.1 ले लिया तो minus 2.1 से just छोटा या बराबर तो इससे छोटा integer कौन होगा इससे छोटा इंटीजर है माइनस 3 माइनस 2.99 से छोटा कौन होगा माइनस 3 और माइनस 3 होगा अगर तो भी इसका अंसर क्या रहेगा माइनस 3 तो यह हमेशा आपको कैसी वैल्यू देगा इंटीजर वैल्यू देगा आपको hopefully clear भी होगा तो यह इसका रेंज है क्या रेंज है दोस्तों यह इसका रेंज है और इसका ग्राफ जो है वो एक बार मैं फिर से बना देता हूँ फिर हम इस पर based questions करने वाले हैं तो आपके दिमाग में सारी बाते clear हो देखे अगर आपने 0 रखा तो 0 मिलेगा अगर आपने 0.1 रखा तो भी 0 कब तक जब तक 1 से पहले की value है जैसे 1 रखा तो इसकी value हो जाती ही 1 1 से लेके कहां तक 1.99 तक तो वही रहती है लेकिन जैसे 2 होती है तो इसकी value कहां चली जाती है 2 पे इसकी value 2 हो जाती है 3 पे इसकी value 3 हो जाएगी जाएगी वैल्यू यह उपर चले जाएगी वह इसकी डेफिनेशन है तो उसके ज्यादा दिमाग अपने को खर्चा नहीं करना है फिर से आप समझ लें जस्ट छोटा या बराबर इंटीग्रल वैल्यू जैसे अगर आपके पास एसा हो अब देखिए ध्यान से देखिएगा अब थोड़ा समय इसको कॉंप्लिकेटड बना दिया जाए अगर मैं बनाता हूं है टैन इनवर्स कॉस्ट आफ साइन आफ ग्रेटस्ट इंटीजर और एक्स माइनस ग्रेटस्ट कियर और एक्स आव इस पर डिसकेशं करते हैं तो बिल्कूल आहिस्ता हम करेंगे आप बिल्कूल आराम- आराम से समझना ध्यान से सुनिए एक्स क्या चीज धेम लो एकbah अ एजामपल 1.7 तो 1.7 लेंगे तो यहां आजाएगा 1.7 माइनस 1.7 से जस्ट छोटा या बराबर इंटीजर क्योंकि यहां पर ग्रेटेस्ट इंटीजर 1.7 फिर उसके उपर भी ग्रेटेस्ट है तो 1.7 यह हो गया इससे छोटा या बराबर कौन होगा वन पॉइंट सेवन माइनस 1 करेंगे तो यह जाएगा 0.7 का ग्रेटेस्ट इंटीजर वैल्यू जीरो होगा क्योंकि 0.7 से जस्ट छोटा या बराबर इंटीजर क्या होगा जीरो होगा अगर आप यहां पर 1.7 ना लेते यहां पर 1 लेते तो भी आपका अंसर क्या रहता तो अगर आप इसमें चला कोई यहां से माइनस 2.3 माइनस यहां पर यए we goes to minus 2.3 to minus 2.3 से और पाफ माइना 2.3 रही सआरे माइना 2.3 से यह चू है बराबर हो गा माइनश 3 यहां इसका आउटकम है सबuben कर देंगे? यह एक इन्स'll कर देंगे तो इन कितनी वैल्लिव आईगि आपके पास फिर इन थूमास्व ऑता है उसकी वेल्यू हमेशा क्या होती है हमेशा उसकी वेल्यू जीरो-या फिर 1 से- 0 या जीरो-से-बड़ी होगा 10- scholarly या जीरो से बड़ी या वही पर वन से हमेशा चोटी होती है तो ये जो भाग है ये वाला भाग ये वाला भाग जो अंदर वाला भाग है ये हमेशा इसके बीच में होगा कौन सा वाला भाग है? X- Greatest Integer X तो इसकी Greatest Integral Value क्या होगी? इसकी Greatest Integral Value Greatest Integer Value 0 हो जाएगी और आप चाहें तो एक बार प्लस का करक दें प्लस जैसे 2.3 रख दें एक बार 2 रख दें एक बार माइनस की कोई वैल्यू ले ले पॉइंट में तो आपको क्लियर हो जाएगा तो ये इसकी वैल्यू हमेशा ही 0 होगी अब इसके उपर साइन इंपोज है तो यहां से लेके यहां तक फिर क्या हो गया ये अभी ये 0 था फिर से समझें पर एक बार मैं लिखता हूँ यहां पर आपको अच्छे से क्लियर होगा एकस माइनस ग्रेटेस्ट इंटियर एकस का ग्रेटेस्ट इंटिगरल वैल्यू इसका वैल्यू कितना है जीरो इसके उपर कौन लगा है साइन लगा है अगर यह साइन लगा है तो साइन आप जीरो कितना होगा जीरो फिर उसके उपर कौन लगा है कौस लगा है तो कौस आप जीरो कितना होगा कौस आप जीरो बनोगा 10 inverse x का जो range है वो है यहां से यहां तक minus pi by 2 से लेके कहां तक है pi by 2 तक तो इसके बीच में 1 कब होता है 10 तो 10 inverse 1 होगा pi by 4 में तो इसकी value कितनी आजाएगी दोस्तों इसकी value आजाएगी आपके पास pi by 4 तो इसका range क्या बना तो 13 द्वाले का range होगा x कुछ भी हो domain तो कुछ भी हो सकता है x x can be any real number पर इसका जो range होगा वो range होगा इसका only pi by 4 केवल और केवल कौन सी value होगा pi by 4 जैसे signum function में देखा था हमने अगर आपका signum function आप देखना चाहते हो तो वो इस तरीके का होता है mod of x upon x x not 0 and 0 when x is 0 तो mod x के 2 cases ले ले एक बार plus ले लेंगे और एक बार मैंने discussion पहले question में किया है x greater than 0 है तो plus x और x less than 0 है तो minus x और x is equal to 0 पर इसकी value 0 है यह आगया cancel होके 1 यह आगया cancel होके minus 1 तो इसका जो range होगा इसका range होगा 0 minus 1 plus 1 यह order कोई भी हो सकता है minus 1, 0, 1 0, 1, minus 1 कि C भी order में आप इसका लिखे तो यह था दोस्तों signal function का range निकालने का तरीका signal function का range कैसे निकालेंगे तो signal function का range आपको समझ में आ गया trigonometric function का भी range आपको काफी कुछ हद तक मुझे clear है कि समझ में आ गया अब देखिए ध्यान से कि कई बार क्या होता है कि आप से यह फिर नंबर नंबरों के नंबर इस करेक्ट नाओ अब हम question number 15 discuss कर रहे हैं जिसमें आप से range की बात होगी तो range अगर आपका ऐसा हो f of x कैसा लिखा हो x upon x-1 लिखाए और f कहां से कहां defined है तो f defined है 1 तो रखनी सकते हैं इसके अंदर तो 1 नहीं है और कहां पर defined है range of f में और range of f निकालनी है तो इसके लिए एक बहुत अच्छा method है इसका एक ideal method है वो निकालने का तरीका में आपको बताता हूं कि सबसे पहले आप fx को क्या ले ले y ले fx को क्या मान ले y मान ले fx को आप y मान लिए तो यह बजाएगा y is equal to x upon x-1 फिर क्या करें आप फिर आप cross multiply करके या जो भी कुछ करके x निकाल ले find x पहली step में क्या करेंगे आप fx को इस इस का इस टाइप के function का range निकालने का तरीका सीख रहे हैं ट्रिग्नोमेट्रिक का specific तरीका ग्रेटेस्ट इंटीजियर का थोड़ा स्पेसिफिक है इस टाइप के function का कैसा होगा तो fx को क्या मान लेंगे y तब find x यह step 2 में आपको क्या काम करना है x की value निकालना है तो cross multiply कर आपने और x की value निकालनी है आपको तो x x वाली चीज़े सब एक तरफ ले ले x y minus x minus y को उदर भेज दे x common ले ले x की value कितनी आ गई आपके पास y upon y minus 1 अब इसमें और उसमें फॉर्टूनेटली वो दोनों एक जैसे आ रहे हैं तो नेवर माइंड पर y cannot be what y cannot be 1 तो इसका range होगा जो y की value नहीं है जो y y मतलब कौन f of x f of x की कौन सी value acceptable नहीं है तो f of x की value 1 acceptable नहीं है इसलिए इसका range क्या होगा all real numbers except 1 अगर आप इसकी जगे एक और question देखो इसी तरीके का तो आपको confidence और बढ़ेगा f of x is equal to 1 आपके पास लिखा है 2x-1 upon x-1 और function कहां से कहां defined हो सकता है तो function फिर वहीं कि हो सकता है कहां से कहां all real number में से 1 minus कर दो से लेके range f define होगा अगला जो हम वीडियो बनाएंगे तो उस वीडियो में आपको invertibility 1-1 on to subjectivity injectivity by activity पर discussion है तो आप उसमें और range of f को code domain को और अच्छे से समझ पाएंगे अभी ध्यान से देखें आप तो इसमें range of f निकालना है तो सबसे पहले f of x को क्या लिख दें हैं f of x की जगे y लिख देते हैं तो y is equal to जाएगा 2x-1 upon x-1 xy-y अब देखिए इसमें x की value निकालना है जैसा मैंने आपको बताया तो 2x को इधर बेज दें बिल्कुल एकदम आसान तरीके से निकलाएगा कोई चिंता की बात ही नहीं है इसमें no need to worry अब x की value common ले लें तो x की value common ले लेंगे दंदर क्या आएगा आपके पास y-2 y-1 what cannot be x तो इससे पता लगेगा x की value sorry what cannot be y, y क्या नहीं हो सकता है y cannot be 2 तो y can be what y can be any real number except 2 तो यह इसका range है यहीं इसका range है क्या होगा इसका range all real numbers except 2 तो यह algebraic functions जो हो जो algebraic functions होते हैं उनका range निकालने का यह बहुत आसान तरीका है अगला case देखें अगर आप यह वाला देखेंगे तो और अच्छे से clear होगा यह बहुत popular है इसका range आता है 0 से लेके 1 तक तो इसके domain पे थोड़ी सी नजर रखनी पड़ती है कि domain पे भी नजर हो तो काम आसान हो जाता है तो domain इसका क्या हो सकता है all real numbers में से all real numbers हो सकता है minus infinity to क्योंकि यह नीचे वाला कभी भी नीचे वाला कभी भी क्या नहीं होगा नीचे वाला कभी भी 0 नहीं होगा क्योंकि x square plus 1 को 0 होना है तो x square को minus 1 होना है तो x square cannot be minus 1 क्योंकि हमें discussion तो real numbers पे करना है ना complex पे discussion नहीं करना तो अब इसका range निकालना है तो range निकालने के लिए सबसे पहले fx को क्या लिखो y और देखिए x square y plus y is equal to x square अब हमें x की value निकालना है तो x की value निकालना है तो एक काम करें x square y minus x square is equal to minus y अब इसमें से x square common लो तो जब आप x square common लोगे तो आजाएगा आपके पास y minus 1 is equal to minus y x square की value minus y upon y minus 1 इसमें से भी minus common ले लो x की value कितने वजाएगी आपकी यह वजाएगी root over plus minus भी रगा सकते हैं y upon 1 minus y अब जो आपका अंदर लिखा हुआ है root के अंदर वो y upon 1 minus y क्या होना चाहिए वो होना चाहिए greater or equal to 0 तो greater or equal to 0 के लिए फिर linear inequality बनाके solve करें linear inequality में अगर problem हो तो description box में जाएं linear inequalities का video उठाएं उसको भी देखें तो आपका two in one काम हो जाएगा linear inequalities के भी concept बनेंगे और उसका फायदा functions में भी मिलेगा और देखें y की जो value है वो 0 और 1 दो value है 0 और 1 0 से छोटी value आप ले ले minus 2 यहां रखके देखें minus 2 upon 1 minus minus 2 यह minus से minus cancel हो गया minus 2 upon 3 negative फिर वही आपका negative positive negative यह फिर आप इसको ऐसे करना चाहते हैं कि इसको y minus 1 बना लो y minus 1 कैसे बना सकते minus common ले ले और ऐसे कर दें और इसको उदर भेज दें किदर में लेफ्ट साइड में भेज दें तो यह आपका हो जाएगा y upon y minus 1 अब critical values के आएगी 0 और 1 तब इस case में इस case में जब आपका case ऐसा हो तो वह वेवी करूप की जो टेक्नीके वह भी लगा सकते हो आप यह 0 है यह 1 है इधर से आप plus लगाना चालू करते हो plus minus plus अपने को किस में इंट्रेस्ट है अपने को लेच देन वाले इस वाले पार्ट में इंट्रेस्ट है जीरो इंक्लूडेट है क्योंकि यहां equal to 0 है तो वाई की value 0 हो सकती है पर वाइवन नहीं हो सकता है क्योंकि यह कहां पे है जाएगा इसका आनसर आ जाएगा जी राएगा h? इसका आनसर आ जाएगा? जब अमने यह रखा था तब हमारे पास क्या चप्लास गुपा प्ली का खा चरहाіє к गुपाज था कुछ लोग इसको बहुत सीधे तरीके से भी कर देते हैं तो वह सीधा तरीका भी आप समझ लो अगर आप ऐसा कर देते हैं कि x square understood है यह logic की बात है x square 0 या 0 से बड़ा होता है पर x square plus 1 से छोटा होता है और अगर x square plus 1 से आप divide कर दो इसको तो 0 upon x square plus 1 less or equal to x square upon x square plus 1 less than यह 0 आ गया और यह आपका fx आ गया तो 0 से लेके कहां तक है यह भी एक है लेकिन यह हमेशा काम नहीं आएगी अगर आपको यह question number 18 है और यहां पर आपको दे दिया x square upon x square minus 1 तब फिर आप यह वाली method आपके लिए काम नहीं आएगी तो इसलिए आप इसको वाय से अज्यूम करके करेंगे तो ज्यादा अच्छे से कर पाएंगे तो 18 तो I hope कि आप कर लेंगे यह सारे questions बहुत important हैं जो मैंने लिये हैं आप इनको कहीं पर भी जाकर के check करें, check कराएं और देखें, दिखाएं आपको इनसे फाइदा मिलेगा और यह सारे questions जो मैं discuss कर रहा हूँ यह सारे questions जेई के exam से related question है कोई भी question इसमें useless नहीं है अगर in case if you find some problem अगर आपको कोई problem आती है तो मेरा यह WhatsApp नंबर है आप इस पर मुझे अप्रोच कर सकते मेरा नाम है Dr. Rakesh Kumar Tripathi चैनल का भी यही नहीं है Dr. Rakesh Kumar Tripathi PhD in Mathematics ठीक है, फिर आगे देखें अब इसका domain range निकालना है तो एप आप एक्स को क्या माल लेंगे आप y माल लेंगे तो यह हो जाएगा आपका x square y या y x square plus y is equal to क्या हो जाएगा आपका x आप x को इदर भेज देंगे आप तो y x square minus x plus y is equal to 0 अब यह quadratic बन गई, किसमें quadratic बन गई x में quadratic बन गई तो इसका solution कैसे निकालेंगे y अपनी जो पुरानी method है minus b plus minus under root b square minus 4 c a छाट ले a कितना है आपका y b कितना है minus 1 c कितना है y तो आपका formula लगेगा x is equal to minus b तो यह हो जाएगा आपका minus of minus 1 अपन में कितना जाएगा 2 into y अब ध्यान से देखो यह हो जाएगा 1 plus minus under root of 1 minus 4y square अपन में कितना जाएगा आपके पास 2y अब जो हमारे पास यह जो लिखा है अंदर 1 minus 4y square इसकी value under root के अंदर है तो क्या होना चाहिए हमारी value 1 minus 4y square greater or equal to 0 तो फिर क्या होगा 1 minus 2y 1 plus 2y greater or equal to 0 y का coefficient plus बनाना है तो ऐसे कर ले 2y plus 1 2y minus 1 less or equal to 0 minus से multiply कर दें दोनों साइड यह हो गया अब आपके पास जो critical values है वो क्या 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 critical values है एक है आपके पास minus 1 by 2 वो एक है plus 1 by 2 ऐसा आएगा plus minus plus अपने को किस वाले part में interest है अपने को इस वाले part में interest है minus 1 by 2 भी include हो सकता है plus 1 by 2 भी include हो सकता है क्यों क्योंकि minus 1 by 2 रखेंगे तो यह equal to 0 होगा plus 1 by 2 रखेंगे तो भी यह equal to 0 हो जाएगा तो पूरे में interest है यह कहता है कि y should not be what y 0 नहीं हो सकता इसमें से 0 निकाल दो पर आप यहाँ देखो जब x की value 0 रखेंगे इसमें थोड़ा ध्यानी जदा रखना पड़ता है अपने को जब x की value 0 रखेंगे तो यह क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा इसका मतलब यही आपका answer बनेगा एकदम इसके directives directives इसकी direction यह जो कह रहा है exactly उसको follow नहीं कर सकते थोड़ा सा आप अपने को भी दिमाग लगाना पड़ता है तो एक और मैं question लेता हूँ आपको यह question number इसी type का है जिसमें आपको मैं और बताऊंगा कि दिमाग आपको थोड़ा अपना भी चलाना पड़ेगा बड़ा popular question है यह तो इसका range बहुत आसानी से बच्चे देखके निकाल देते हैं लेकिन अगर हम इसको y से निकालेंगे और y से निकालते हैं तो y is equal to under root क्या हो जाएगा 9 minus x square y square is equal to 9 minus x square x की value निकालना है तो x square is equal to 9 minus y square हो जाएगा और x की value हो जाएगी under root 9 minus y square plus minus चाहते हैं आप no problem 9 minus y square क्या होना आपका 0 या 0 से बढ़ा 3 minus y 3 plus y इसको अगर minus को plus बनाना तो इससे minus common ले लेंगे इस वाले से के वल और उस minus को इदर बेजेंगे तो inequality का sign change हो जाएगा critical values क्या हो गई आपकी माइनस 3 हो गई और एक 3 हो गई इससे बड़ी value रखेंगे तो प्लस माइनस प्लस आंसर क्या बोल रहा है कि वाई कहां से कहां तक होना चाहिए वाई यहां से यहां तक कुछ भी हो सकता है पर अगर आप इसमें अंडर रूट आप एक्स स्क्वेर फंक्शन में मॉड एक्स के बरावर होता है यह कभी भी negative नहीं होता है तो फिर आपको अपना IQ भी अप्लाई करना है कि इसका रेंज होगा जीरो से लेके थ्री तक इसमें माइनस थ्री से जीरो तक जीरो के पहले की वैल्यू यहने negative वैल्यू कोई भी नहीं आईगी क्योंकि यह हमेशा कैसा है आपका यह हमेशा आपका पॉजिटिव है इसी तरीके से मैं आपको देता हूं कि एक आज क्वेश्चन आप भी ट्राय करना एक पाप एकस इकल टू और रूट ओवर बन माइनस पोर एकस स्क्वेर एक ले लें ठीक है मैं और एक सला देता हूं आपको यह वाला ले सकते हैं आप आपको यह देख लिजे एक पास ऐसा आजाए एक स्क्वेर माइनस मैंनेस टू अधू एक स्वेर मैनस टू एक लस अ कि लगए देंफे टूर यह हो जाएगा वन प्लस यह यह हो जाएगा वन यह यहां से लेकर यहां तक हो जाएगा अधर obviously x minus 1 whole square plus 1 तो इसकी जो सबसे छोटी value होगी सबसे छोटी value क्या होगी इसकी 0 होगी, जब सबसे छोटी value 0 होगी, तो 0 plus 1, सबसे छोटी value इसकी पूरी हो जाएगी 1 और सबसे बड़ी, तो फिर x की जितनी बड़ी value डालोगे उतनी बड़ी value निकलाएगी तो इसका range, 23 वाले case का range, range of f इसका range आएगा 1 to infinity, कितना आएगा 1 to infinity ये थोड़ा सा अपन को ध्यान भी रखना है इसमें एक ही method काम नहीं करती, आपका दिमाग हर तरह से channelize करना पड़ता है हर तरह से सोचना पड़ता है तब आपको कुछ clear होता है अब अगर आपके पास एक बहुत अच्छा सवाल है बहुत popular है 3 sin under root pi square by 16 minus x square पहले number के वीडियो देखो इसके domain में मैंने pi by 16 लिख दिया था जबकि pi by 4 आएगा क्योंकि इसका domain फिर मैंने उसमें उपर correction दिया है इसका domain आएगा minus pi by 4 से लेके pi by 4 तक आएगा अब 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 यह सोचेंगे क्या सोचेंगे क्या रहे यार यह तो sign है sign की value तो minus 1 से 1 होती है तो इसका domain इसका range क्या होगा minus 1 से 1 तो यह 3 multiply कर देंगे माइनस 3 से 3 होगा तो ऐसा सोचना गलात है क्यों गलात है क्योंकि इसके इस पर भी depend करेगा किस पर depend करेगा domain पर depend करेगा कि domain क्या कहता है इसका तो domain जो कहेगा वह होगा तो पहले मेरी बास सुनो आप बिल्कुल आराम से करते हैं अपन बिल्कुल धेरे रखना आप 3 इंटू साइन यह value हमेशा positive रहेगी क्यों positive रहेगी under root मैंने आपको अभी इससे पहले ही बताया कि under root पूरा जो under root का outcome होता है वो positive ही होता है non negative होता है बलकी 5 square by 16 यह सबसे सबसे छोटी value पूरे इस expression की कब होगी जब x की सबसे बड़ी होगी तो x की यह value मतलब pi by 4 जब आप pi by 4 रखोगे तो यह हो जाएगा pi square by 16 जब यह pi square by 16 होगा तो pi square by 16 pi square by 16 से cancel हो जाएगा तब इसकी value हो जाएगी 0 तो जब इसकी value 0 हो जाएगी कैसी होगी positive होगी और sin है और इसकी सबसे बड़ी value क्या होगी जब सबसे बड़ी होगी तब जब सबसे छोटी यह हो तो x square की सबसे छोटी value क्या होगी इसमें देखो 0 हो x square की सबसे छोटी value 0 और क्या 0 इसमें है yes it belongs तो इसकी सबसे value इसकी मैक्सिमम वैल्यू हाजाएगी 3 by root 2 तो यह इसका क्या बन गया दोस्तों इस बार इसका रेंज बन गया जीरो से लेके 3 by root 2 तक तो यह था question आपका जो trigonometry का था और विशेस मतलब थोड़ा special type का question था आप एकात question कुछ इस तरह से भी ले लेते हैं कि माल लोग आपके पास है 25th यह हमने domain में भी किया था sorry second वाले वीडियो में आप देखोगे तो आपको मिलेगा sin square plus sin square x plus pi by 3 plus cos x cos x plus pi by 3 अब पूरा यह कुछ भी लिखाओ ताज महल लिखाओ लेकिन जब यह simplify हुआ था तो after simplification आप second वाला वीडियो देखिएगा सारे वीडियो देखिए आप बहुत ज़्यादा confident हो जाएंगे क्योंकि इसमें केवल और केवल concept solution problems अलग-अलग varieties पर discussion है तो वीडियो नंबर टू जब देखेंगे आप तो इसकी value आई थी simplification के बाद 5 by 4 तो अब इसका range कोई दूसरी चीज नहीं हो सकता इसका range क्या होगा दोस्तों इसका range क्या होगा 5 by 4 होगा चोटी मोटी गलतियां हो जाएं तो नेवर माइंड आप मुझे लिख के बता सकते हैं टाइम लगबख हो गया है आपका कि 55 मिनिट सो रहे हैं मेरे खाल से फिर भी आप अच्छा साथ दे रहे हैं हम question number 25 पे पहुंच गये हैं अब अगर आपके पास question एक इस तरह से भी ले लेते हैं f of x is equal to x square minus 3x plus 2 x square plus x minus 6 तो इस case में तो यह algebraic है algebraic है तो f x को क्या मानेंगे आप y मान लेंगे y is equal to x square minus 3x plus 2 और यह हो जाएगा आपका x square plus x minus 6 और cross multiply करेंगे फिर इसको इधर भेजेंगे x square मैं direct click देता हूँ आप इतना आपको कोई तकलीफ आएगी नहीं और x की value निकाल लें क्या निकालने दोस्तों x की value निकालने और x की value निकाल लेंगे तो यह आ जाएगा आपके पास minus minus 4ac तो 4 into y minus 1 into minus में वो तो यह प्लस हो जाएगा वो हो जाएगा 6y plus 2 6y plus 2 whole upon 2 into y minus 1 तो यह आपके पास आगया minus 1 plus 3y plus minus आप इसको चाहें तो इसमें से 2 common लेंगे तो यह हो जाएगा आपका 8 y minus 1 और यह भी क्या बन जाएगा आपका 3y plus 1 और यह 3y plus 1 ही अल्रेडी old square तो common ले सकेंगे आप तो 3y plus 1 common ले लेंगे आप तो यहां पर बचेगा आपके पास ध्यान से सुनिए 3y plus 1 और यहां बचेगा 8y minus 8 तो simplify करेंगे तो 3 और 8 11y minus 5 हो जाएगा फिर आप वैसे यह अपनी मेथाट से कर सकते हैं कैसी मेथाट से कि यह जो portion है आपका यह क्या होना चाहिए दूस शुट भी greater or equal to 0 यह greater or equal to 0 हो तो इस तरीके से आप इसको linear inequalities बना करके इस वाले portion को कर सकते हैं 3y plus 1 into 11y minus 5 greater or equal to 0 तो greater or equal to 0 है इस ट्रेट लाइन बनाएंगे इससे पॉइंट आएगा 5 by 11 इससे आएगा आपका minus 1 by 3 तो minus 1 by 3 पीछे साइड में बनाए negative न अब आप यहां से रखना चालू करेंगे तो positive negative positive आपको पूरे में इंट्रेस्ट है यहां से यहां तक यहां से यहां तक आप सारी values ले ले अब इसमें वाई की एक value आप छोड़ना भी पड़ेगी कौन सी वाली value छोड़ना पड़ेगी वन तो वन अगर इसके बाद आ रही है तो वन को आप discard कर दें वन को हटा दें बस बाकी फिर आपका answer आ गया तो यह था दोस्तों आज काफी अच्छा discussion रहा hopefully मेरे खाल से 60 minutes का discussion है पिछले जो दो वीडियो थे उनको वन आर 31 वन आर 33 minutes का बनाया था तो बच्चों की demand भी थी कि थोड़े से वीडियो compact और छोटे हूं ताकि वो देखने में आसान हो तो यह मैंने आपकी गुजारिस पर आपकी request पर वीडियो ब आएगा और मेरी best wishes हैं कि आप अच्छे सच्चा करें चैनल लाइक शेर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है और अपनी बात को दोस्तों तक दूर दूर तक पहुचा दें जहां बच्चों को ऐसी सुविधाएं नहीं मिल पाती हैं वहां तक बच्चों को बात पहुचा दें और कोई भी चीज बहुत जल्दी की दो मिनिट में तीम मिनिट में पाँच मिनिट प्रैक्टिकल्य इंपासिबल आपको उसमें उत्र ना पटेगा डेफ्थ में जाना पड़ेगा डेफ्थ तक समझना पड़े तब Hmm आप आगे बढ़ेंगे झाल झाल